हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं for engineering mathematics BSc student. अगर आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है, मेरा यूट्यूब चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। इसमें मैंने अभी discrete mathematics स्टार्ट किया और आज मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा कि रिलेशन क्या होता है और कैसे हम यहाँ पता करते हैं कि जो रिलेशन है वो इक्विवेलेंस है कि नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो कंसेप्ट होता है रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव है, उसको हम कैसे चेक करते हैं वो सब मैं आपको बताने वाला हूं। इससे पहले मैं जो वीडियोस अपलोड कर चुका हूं वो आप आई पे जाके देख सकते हैं। तो स्टूडेंट देखिए, सबसे पहले बात करेंगे रिलेशन के बारे में कि रिलेशन क्या होता है। जब भी हमारे पास कोई दो सेट दे रखे हैं, उन दोनों सेट के बीच में कोई भी फंक्शन हमारे पास डिफाइन है, तो यार वहां पे हमारे पास जो कार्टेशियन प्रोडक्ट का जो सेट होता है वो हमारे पास रिलेशन है कि नहीं है, है ना। अब देखो रिलेशन में ये ध्यान देने की जरूरत है कि मतलब हमारे पास यहाँ तीन कंसेप्ट होते हैं, एक तो होता है रिफ्लेक्सिव, एक होता है ट्रांजिटिव, एक होता है सिमेट्रिक। तो यार हम वो चेक करते हैं कि जो हमारे पास रिलेशन है वो ये तीनों में से कौन सा है, तीनों है कि नहीं है। अगर तीनों होगा तो उस वाले केस में हमारे पास वो क्या कहलाता है, स्टूडेंट इक्विवेलेंस रिलेशन कहलाता है। फॉर एग्जांपल जैसे मैं आपके सामने बोलता हूं यहाँ पे कि ये हमारे पास ए और ये हमारे पास बी सेट दे रखा है, क्लियर है। और ए सेट के अंदर हमारे पास जो एलिमेंट दे रखे हैं वो नेचुरल नंबर है, जैसे वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है, सेवन है। और यहाँ पे हमारे पास जो बी सेट दे रखा है वो भी हमारे पास नेचुरल नंबर का सेट है, one two three four five six seven eight nine, ऐसे हमारे पास दे रखा है। अब सुनिए यहाँ पे हमारे पास जो फंक्शन डिफाइन कर रखा है वो y is equal to x square है। तो हम जानते हैं कि यार y, जैसे हम यहाँ पे x की वैल्यू वन रखेंगे तो इसमें इसका स्क्वायर क्या आएगा, वन आएगा, राइट। जब टू रखेंगे तो इसका स्क्वायर क्या आएगा, फोर आएगा। जब थ्री रखेंगे तो इसका स्क्वायर क्या आएगा, नाइन आएगा। तो हमारे पास जो रिलेशन आएगा वो किस टाइप का सुनिए आएगा, यहाँ पे हमारे पास देखेंगे तो यार एक वन पे वन पे जा रहा है, इसमें जो टू है वो किस पे जा रहा है, फोर पे जा रहा है, राइट। ऐसे हमारे पास जो थ्री है वो किस पे जा रहा है, नाइन पे जा रहा है। तो ये हमारे पास रिलेशन है। अब ये जो रिलेशन है यार, ये हमारे पास यहाँ पे क्या है, रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है, ट्रांजिटिव है। ये हम कैसे चेक करते हैं यार, ये मैं आपको बताने वाला हूं। प्लस इसका जो डोमेन और रेंज होता है वो हम कैसे पता करते हैं। जैसे मैं आपके सामने थोड़ा सा बताना चाहता हूं कि यार ये टाइप के जो एलिमेंट होते हैं ये हमारे पास कहलाता है डोमेन, और जो जो एलिमेंट इससे कनेक्ट हो रहे हैं वो हमारे पास क्या होता है, सुन रेंज होता है। जैसे यहाँ पे रेंज पे क्या आएगा, वन आएगा, फोर आएगा, नाइन आएगा, फिर सिक्सटीन आएगा, फिर ट्वेंटी फाइव आएगा, फिर थर्टी सिक्स आएगा, राइट। तो वो हमारे पास क्या आ जाएगा, सुन रेंज आ जाएगा। और जितने भी एलिमेंट इधर होते हैं ये सब एलिमेंट हमारे पास क्या होता है, सुन कोडोमेन में आते हैं, राइट। ये जो भी हमारे पास एलिमेंट है ये कोडोमेन है, और इसके अंदर जो जो कनेक्ट हो रहे हैं इस एलिमेंट के साथ वो हमारे पास क्या आ जाएंगे, रेंज सेट आ जाएगा, राइट। तो ये सब चीजें होती है जो हमें यहाँ पे देखनी होती है। तो सुन बात करेंगे यहाँ पे डोमेन रेंज के बारे में मैंने बता ही दिया कि अगर हमारे पास दो सेट दे रखे हैं, है ना, और दोनों सेट किसी न किसी फंक्शन से वहां पे एक दूसरे से रिलेट कर रहे हैं, तो ए के जो एलिमेंट होते हैं वो हमारे पास डोमेन होता है, और बी के जो एलिमेंट जो कि एक एलिमेंट के साथ कनेक्ट कर रहे हैं वो हमारे पास क्या होता है, सुन रेंज सेट होता है, और बाकी जो बी के जितने भी एलिमेंट होते हैं वो हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, सुन कोडोमेन होता है। जिससे हमारे पास अगर ये रिलेशन दे रखा है, आपको ये पता करना है कि यार हमारे पास यहाँ पे इसका डोमेन क्या होगा, तो जो फर्स्ट पोजीशन पे एलिमेंट है वो डोमेन दिखाएगा, जैसे वन और टू ये डोमेन है, और सुन जो सेकंड पोजीशन पे एलिमेंट है यार वो हमारे पास यहाँ पे क्या दिखाएगा, सुन रेंज दिखाएगा, राइट। ये ध्यान देने की जरूरत है। अब बात करेंगे सुन प्रॉपर्टीज के बारे में कि जो भी हमारे पास रिलेशन दे रखा है यार वो हमारे पास यहाँ पे रिफ्लेक्सिव रिलेशन है कि नहीं है। तो रिफ्लेक्सिव रिलेशन का मतलब ये होता है कि relation R is reflexive if x belongs to A, तो एक्स एक्स क्या होना चाहिए सुन, आर में होना चाहिए। अगर एक्स एक्स आर में है तो यार वो हमारे पास यहाँ पे क्या होता है सुन, रिफ्लेक्सिव होता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे अगर मैं आपके सामने बात करता हूँ यहाँ पे वन टू और वन टू थ्री दे रखा है, राइट। अगर यहाँ पे हमारे पास इससे एक रिलेशन डिफाइन कर रखा है, वो दे रखा है one one two two and one three, right. तो आप देख रहे हो सुन वन वन से कनेक्ट, ये ए का एलिमेंट है जो है ना हमारा ए का एलिमेंट है, तो यार वन वन पे जाना चाहिए और टू टू पे जाना चाहिए, राइट। जा रहा है, है ना। अब थ्री यहाँ पे है नहीं तो ठीक है वन थ्री एक्स्ट्रा रहा चलेगा। अगर ये हमारे पास है इसका मतलब ये क्या हो जाएगा सुन, रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। एक एग्जांपल और देता हूं कि मान लीजिए हमारे पास ये दे रखा है वन टू और यार ये हमारे पास दे रखा है वन टू थ्री और हमारे पास यहाँ पे जो दे रखा है y is equal to x square दे रखा है, मान लीजिए ये हमारे पास है, क्लियर है। मान लीजिए वन टू थ्री फोर है, राइट। अब आप जब वन रखेंगे तो वन जा रहा है, इसमें टू रखेंगे तो फोर जा रहा है, तो इसका जो रिलेशन आएगा यार वो हमारे पास क्या आ रहा है सुन, वन कोमा वन आ रहा है एंड यहाँ पे आ रहा है टू कोमा फोर। तो सुन ये जो रिलेशन है ये रिफ्लेक्सिव नहीं होगा क्योंकि टू कोमा टू नहीं आ रहा, राइट। अगर टू है तो यहाँ पे टू और आना चाहिए, अगर टू कोमा टू और आ रहा होता तो यार ये हमारे पास जो रिलेशन होता है ये क्या हो जाता है सुन, रिफ्लेक्सिव रिलेशन होता है। तो इस टाइप का जो रिलेशन जो कि रिफ्लेक्सिव नहीं होता उसको हम बोलते हैं इररिफ्लेक्सिव रिलेशन, राइट। ये ध्यान देने की जरूरत है। सुन आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बारे में बात करेंगे यहाँ पे कि यार जो रिलेशन है हमारे पास वो सिमेट्रिक है कि नहीं है। तो सुन सिमेट्री का कंसेप्ट ये होता है कि अगर हमारे पास कोई भी element A comma B R में जा रहा है तो यार बी कोमा ए भी क्या होना चाहिए, आर में जाना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपके सामने बोलूं कि वन और टू है, राइट, और ये हमारे पास दे रखा है वन टू, क्लियर है। अब आपसे यहाँ पे वन टू थ्री और फोर ले लीजिए, चलो वही समझा वही समझ लेते हैं हम लोग यहाँ पे, है ना। अगर मैं आपके पास बोलूँ कि कोई ऐसा रिलेशन दे रखा है, हमने कोई फंक्शन डिफाइन नहीं किया, हमारे पास ये एलिमेंट जा रहा है वन कोमा वन, फिर हमारे पास जा रहा है वन कोमा टू, फिर जा रहा है हमारे पास टू कोमा वन, फिर जा रहा है ये टू कोमा थ्री, फिर जा रहा है टू कोमा फोर, राइट। इस तरह से हमारे पास दे रखा है, क्लियर है। सो सुन आप यहाँ पे देख सकते हैं टू कोमा थ्री आ रहा है। अब आप देख सकते हैं कि यार ये रिलेशन हमारे पास सिमेट्रिक है कि नहीं है। तो सुन आप देख रहे हो वन कोमा वन है, अब अगर वन कोमा टू है तो टू कोमा वन भी होना चाहिए, हो रहा है। इसमें टू कोमा थ्री है तो यार थ्री कोमा वन भी होना चाहिए, पर आप देख रहे हो थ्री तो यहाँ है ही नहीं, तो थ्री कोमा वन तो हो ही नहीं सकता है, राइट। इसका मतलब ये जो रिलेशन ये सिमेट्रिक नहीं होगा। हाँ, अगर बाई चांस सिर्फ हमारे पास ये एलिमेंट होते हैं, बाई चांस सिर्फ हमारे पास ये एलिमेंट होते हैं, सिर्फ ये एलिमेंट होते हैं, वन वन जा रहा है, वन टू जा रहा है, टू वन जा रहा है, तो यार ये हमारे पास क्या हो जाता है सुन, सिमेट्रिक हो जाता है, क्योंकि वन कोमा टू भी इसमें जा रहा है, टू कोमा वन भी इसमें जा रहा है, राइट। ये ध्यान देने की जरूरत है और यही मैंने आपको यहाँ समझाने की कोशिश करी। जैसे मैं एक एग्जांपल और दे रहा कि वन टू और वन टू थ्री है, है ना। अगर मैंने यहाँ पे कोई रिलेशन लिया one two two one and two two, right, तो अगर वन टू है तो टू वन भी जा रहा है और टू टू तो वैसे भी सेम एलिमेंट है तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। मतलब अगर ए बी अगर वन टू अगर आर में है तो टू वन भी आर में होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो यार वो हमारे पास क्या होता है सुन, सिमेट्रिक रिलेशन कहलाता है। बात करेंगे हमारे पास ट्रांजिटिव रिलेशन। सुन ट्रांजिटिव रिलेशन क्या होता है, relation R is transitive if X Y belongs to R and Y Z belongs to R, तो उस वाले केस में एक्स जेड भी क्या होना चाहिए, आर में होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो यार वो हमारे पास क्या कहलाता है सुन, ट्रांजिटिव रिलेशन कहलाता है। एक एग्जांपल और लेते हैं।
मान लीजिए हमारे पास यहाँ पे एक सेट दे रखा है वन कॉमा टू और दूसरा सेट दे रखा है हमारे पास one comma two comma three और हमारे पास यहाँ पे एक आर रिलेशन दे रखा है जिसमें हमारे पास ये दे रखा है, इसमें यहाँ पे जो एलिमेंट जा रहा है वन कॉमा टू है, टू कॉमा वन है एंड वन कॉमा वन, इसमें ये हमारे पास दे रखा है। आपको ये पता लगाना है कि यार ये हमारे पास ट्रांजिटिव है कि नहीं है। तो इसमें वन टू इसमें जा रहा है, टू वन इसमें जा रहा है और ये कैंसिल, ये हटा दो तो वन कॉमा वन भी इसमें जा रहा है, राइट। देखो यार इसमें एक्स वाई अगर आर में जा रहा, वाई जेड अगर आर में जा रहा तो वाई को हटा देंगे तो एक्स जेड भी क्या आना चाहिए, आर में जाना चाहिए ना। तो इसमें ये दोनों हटाएंगे तो वन कॉमा वन भी क्या आना चाहिए, आर में जाना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो such relation is known as a transitive relation. इसका एक एग्जांपल और मैंने दे रखा है लेस देन वाला। अगर आपको ये पता करना है कि ये हमारे पास यहाँ पे ट्रांजिटिव है कि नहीं है, अगर वन टू से छोटा है और टू अगर फोर से छोटा है तो यार वन हमारे पास क्या होगा, फोर से छोटा होता है, तो ये रिलेशन हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, सुन ट्रांजिटिव होगा। अगर कोई भी रिलेशन ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई करता, मतलब वो रिफ्लेक्सिव भी है, मतलब वो सिमेट्रिक है, मतलब वो ट्रांजिटिव भी है, तो such relation is known as a equivalence relation. एक एग्जांपल लेता हूं मैं आपके सामने। मान लीजिए मैंने एक सेट लिया यहाँ पे, राइट, आप देख रहे हो सुन, इसमें वन टू है एंड बी सेट हमने लिया यहाँ पे जो कि दे रखा है one comma two comma three, right. अब हमने यहाँ पे एक रिलेशन लिया और वो रिलेशन हमने यहाँ लिया लाइक वन कॉमा वन, फिर मैंने लिया यहाँ पे वन कॉमा टू, फिर हमने लिया यहाँ पे टू कॉमा वन, राइट। अगर आपको ये पता लगाना कि यार ये रिलेशन हमारे पास यहाँ पे इक्विवेलेंस है कि नहीं है, तो सबसे पहले हम देखेंगे रिफ्लेक्सिव। अगर हमारे पास यहाँ पे वन कॉमा वन है, यहाँ पे मतलब वन अगर इसमें जा रहा तो वन कॉमा वन होना चाहिए, बिल्कुल है। इसमें टू कॉमा वन है और वन कॉमा टू है। देखो यहाँ पे टू कॉमा टू भी अगर हो जाता तो यार ये रिलेशन हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाता है, इसमें रिफ्लेक्सिव हो जाता है, क्योंकि टू इसके अंदर आ रहा है, इसका मतलब यहाँ पे क्या होना चाहिए, अगर जो भी एलिमेंट इसके अंदर आ रहा तो यार वो उसका सेम टू सेम एलिमेंट है यहाँ पे, उस सेम इमेज वाला होना चाहिए, राइट। तो मैं अगर एक काम करता हूँ, इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ पे, राइट, और मैं इसमें टू कॉमा टू भी मतलब ऐड कर देता हूँ, राइट। मैं यहाँ पे ले लेता हूँ टू कॉमा टू, राइट। अब चेक कर लेते हैं, अभी हमारे पास क्या हो जाएगा, सुन रिफ्लेक्सिव हो जाएगा, राइट। अब बात करते हैं सुन सिमेट्रिक के, तो सिमेट्री में वन कॉमा वन जा रहा है तो ये तो सिमेट्रिक होता है, सुन वन कॉमा टू जा रहा है तो टू कॉमा वन भी जा रहा है, सिमेट्रिक है, सुन टू कॉमा टू, यस, ये हमारे पास हो गया। ये भी। अब बात करेंगे सुन ट्रांजिटिव है कि नहीं, राइट। तो ट्रांजिटिव के लिए क्या होता है, सुन जब भी हमारे पास ये तो इसको हटाएंगे हम, तो यार वन कॉमा टू इसमें जा रहा है, है ना, बिल्कुल वन कॉमा टू इसमें जा रहा है। इसको देखेंगे तो वन कॉमा वन भी इसमें जा रहा है, राइट। अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो सुन यहाँ पे सभी आ, हमारे पास चारों के चारों जो है वो हमारे पास ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी को क्या कर रहे हैं, सेटिस्फाई कर रहे हैं। इसका मतलब ये रिलेशन ट्रांजिटिव हो जाएगा, मतलब ये वाला जो रिलेशन ये हमारे पास क्या हो जाएगा सुन यहाँ पे एक इक्विवेलेंस रिलेशन हो जाएगा। तो इस तरह से हम इसको बहुत इजीली यहाँ पे समझ सकते हैं। अब बात करेंगे सुन कुछ क्वेश्चंस को लेके। सुन पहला क्वेश्चन हमारे पास यहाँ दे रखा कि A is equal to two three four and B is equal to three four five six seven, right. हमारे पास बोला रहा कि assume a relation R from A to B such that X Y belongs to R where X divides Y, मतलब एक्स वाई को डिवाइड करेगा वो हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, इसका रिलेशन में जाएगा, राइट। एग्जांपल लेते हैं, इसको थोड़ा आ, मतलब वेन डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं, यहाँ पे डायग्राम से समझते हैं। तो यार ये हमारे पास आएगा टू थ्री फोर एंड सुनिए दे रखा हमारे पास three four five six and seven, right. इसमें जो टू है ये किस किस को डिवाइड कर रहा है, तो टू फोर को डिवाइड कर रहा है एंड टू सिक्स को डिवाइड कर रहा है। तो हमारे पास जो रिलेशन आएगा वो क्या आएगा सुन, एक तो आएगा टू कोमा फोर एंड एक आएगा हमारे पास टू कोमा सिक्स, राइट। अब बात करते हैं सुन थ्री, थ्री किसको डिवाइड कर रहा है, थ्री को डिवाइड करता और सिक्स को डिवाइड करता, राइट। तो यार ये हमारे पास क्या आ जाएगा सुनिए, आ जाएगा थ्री कोमा थ्री एंड ये आ जाएगा हमारे पास थ्री कोमा सिक्स, राइट। अब हम देखते हैं फोर किसको डिवाइड करता है, तो फोर खाली फोर को डिवाइड करता तो सुनिए यहाँ पे फोर कोमा फोर आ जाएगा, राइट। अब आपसे पूछा जा रहा है कि इसका डोमेन क्या है, तो जो भी फर्स्ट पोजीशन पे आएगा यार वो हमारे पास क्या होगा, इसका डोमेन होगा। तो फर्स्ट पोजीशन पे कौन आ रहा है, टू आ रहा है एंड कितना आ रहा है, थ्री आ रहा है, फोर आ रहा है। तो टू थ्री फोर हमारे पास क्या आ जाएगा सुन, इसका डोमेन हो जाएगा। बात करेंगे रेंज के बारे में, तो यार रेंज क्या आएगा सुन यहाँ पे, तो जो जो भी हमारे पास कनेक्ट कर रहा है, तो फोर इससे कनेक्ट कर रहा है, राइट। इसमें एक हमारे पास यहाँ पे थ्री कनेक्ट कर रहा है, राइट, एक हमारे पास सिक्स कनेक्ट कर रहा है, तो सुनिए जीरो नहीं है, इसमें यहाँ पे थ्री फोर सिक्स आ जाएगा, राइट। तो यार ये हमारे पास क्या आएगा, इसका रेंज आ जाएगा। आपसे कोई पूछे कि कोडोमेन क्या आएगा, तो कोडोमेन तो पूरा ये आ जाएगा three four five six and seven आ जाएगा, राइट। अब आपको ये पता करना है कि यार ये जो रिलेशन है ये हमारे पास रिफ्लेक्सिव है कि नहीं है। अगर बाई चांस पता करना तो रिफ्लेक्सिव होने के लिए पहली बात तो टू कोमा टू इसके अंदर आना चाहिए, आ नहीं रहा है। थ्री कोमा थ्री तो आ रहा है, पर अगर आप सिक्स आ रहा है तो सिक्स कोमा सिक्स आना चाहिए, राइट। सो सुना हमें ये देखना है कि यार ये जो रिलेशन है ये हमारे पास रिफ्लेक्सिव है कि नहीं है। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि अगर टू है तो टू कोमा टू आना चाहिए, टू कोमा टू नहीं आ रहा। थ्री है तो थ्री कोमा थ्री आना चाहिए, थ्री कोमा थ्री आ रहा। फोर है तो फोर, देखो ये आ रहा है, ये आ रहा है। अगर यहाँ पे टू कोमा टू भी आ जाता तो यार ये रिलेशन हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाता है सुन, यहाँ पे रिफ्लेक्सिव हो जाता। तो ये रिफ्लेक्सिव तो है नहीं। अगर हमें ये पता करना है कि यार ये हमारे पास यहाँ पे सिमेट्रिक है कि नहीं है, तो सिमेट्रिक के लिए हमारे पास ये होता है कि अगर टू फोर है तो फोर टू भी आना चाहिए, तो फोर टू तो आ नहीं रहा है, मतलब ये हमारे पास सिमेट्रिक भी नहीं है। सो सुन यार ये हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, ट्रांजिटिव हो जाएगा, क्लियर है, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास टू फोर है तो हमारे पास टू फोर है तो टू फोर भी आ रहा है, थ्री सिक्स है तो थ्री सिक्स भी आ रहा है। अब आप लोगों से टू सिक्स है तो भैया सिक्स टू होना चाहिए, राइट। अगर टू सिक्स और सिक्स टू है तो हम देखेंगे कि टू कोमा टू आना चाहिए। खैर ऐसा है ही नहीं तो हमें देखने की जरूरत नहीं है, क्लियर है। तो अब आगे बढ़ते हैं, सुन कुछ और एग्जांपल लेते हैं, उसको समझने की कोशिश करते हैं। सुन यहाँ पे दे रखा है show that this relation a comma b where a b belongs to Z and a minus b is divisible by three, है ना, मतलब ए माइनस बी क्या है यहाँ पे थ्री से डिविजिबल है, तो क्या ये इक्विवेलेंस रिलेशन है या नहीं है। तो सुन सबसे पहले बात करेंगे रिफ्लेक्सिव के अंदर। तो हम जानते हैं कि अगर बाई चांस रिफ्लेक्सिव का मतलब होता है कि ए कोमा ए आर में होना चाहिए, मतलब सेम एलिमेंट लेंगे, राइट। तो सेम एलिमेंट मतलब ए माइनस ए, तो यार ए माइनस ए क्या हो जाएगा जीरो, और जीरो हमारे पास थ्री से क्या होता है डिविजिबल होता है। इसका मतलब जो ए कोमा ए है वो हमारे पास क्या होगा आर में चला जाएगा, राइट। तो यार ये हमारे पास रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। अब हम बात करते हैं सुन सिमेट्रिक के बारे में। तो सिमेट्रिक ये बोलता है कि अगर a minus a comma a अगर आर में है, सॉरी सो सुन यहाँ पे सिमेट्रिक ये बोलता है कि अगर ए कोमा बी आर में है तो बी कोमा ए भी आर में होना चाहिए। इसका मतलब ये हुआ कि ए माइनस बी का जो डिफरेंस है अगर वो थ्री से डिविजिबल है तो बी माइनस ए का डिफरेंस भी थ्री से डिविजिबल होना चाहिए। तो होता है यार, है ना। जैसे मैं आपसे बोलूं कि पांच में से दो गया तो तीन आ रहा, तीन तीन से डिविजिबल है, तो दो माइनस पांच मतलब माइनस तीन आएगा, वो भी तीन से डिविजिबल है। तो यार ये सिमेट्रिक तो हो जाएगा हमारे पास, राइट। इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे हमारे पास यहाँ पे ट्रांजिटिव। तो ट्रांजिटिव में ये होता है कि अगर हमारे पास ए बी आर में है बी सी आर में है तो यार ए सी भी आर में होना चाहिए। तो अगर दो एलिमेंट का डिफरेंस हमारे पास यहाँ पे आ, मतलब थ्री से डिविजिबल है, इन दोनों का जो है वो थ्री से डिविजिबल है, तो यार ए सी का डिफरेंस भी थ्री से डिविजिबल होना चाहिए। एक एग्जांपल लेते हैं, इसमें मान लीजिए मैं ऐसा ले लेता हूं यहाँ पे फाइव और टू का जो डिफरेंस है यार वो हमारे पास क्या आता है सुन थ्री से डिविजिबल है, राइट। सो हम देखते हैं यहाँ पे कि टू कोमा आठ, इसमें ये इसका जो डिफरेंस है वो माइनस सिक्स है, वो भी हमारे पास थ्री से डिविजिबल है। इसका मतलब ये होगा कि फाइव कोमा जो थ्री है, फाइव कोमा जो एट है यार वो भी हमारे पास आर में जाना चाहिए, मतलब इसका जो डिफरेंस है वो भी थ्री से डिविजिबल होना चाहिए, तो बिल्कुल माइनस थ्री होता है जो थ्री से डिविजिबल होता है। तो यार ये ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी तो वैसे भी सेटिस्फाई हो जाएगी। इसको अगर मैथमेटिकली प्रूव करना चाह रहे हो तो A B belongs to R, B C belongs to R, तो हम जानते हैं ए माइनस बी का जो डिफरेंस है वो थ्री से डिविजिबल है, बी माइनस सी का जो डिफरेंस है वो थ्री से डिविजिबल है। तो इसमें इन दोनों का जो सम करते हैं तो इन दोनों का सम करेंगे तो यार बी, बी से बी कैंसिल हो रहा है, तो ए माइनस सी और ए माइनस बी यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्योंकि ये अगर थ्री से डिविजिबल है, ये से थ्री से डिविजिबल है, तो उसका सम भी थ्री से डिविजिबल होगा। तो वो इस कंसेप्ट से हम यहाँ पे देख सकते हैं कि ए माइनस सी भी थ्री से डिविजिबल है, इसका मतलब ए कोमा सी भी क्या चला जाएगा, आर में चला जाएगा। इसका मतलब तीनों यहाँ पे प्रॉपर्टी सेटिस्फाई कर रहा है, इसका मतलब आर यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक इक्विवेलेंस रिलेशन हो जाएगा। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन पे आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि आर अगर हमारे पास ट्रांजिटिव एंड रिफ्लेक्सिव है, है ना, मतलब आर जो है वो ट्रांजिटिव भी है एंड रिफ्लेक्सिव है on A, and let T be the relation on A such that A B is in T, मतलब यहां पे जो टी हमारे पास एक ऐसा रिलेशन है और उसमें ए बी टी में होगा तब और तभी जब ए बी और बी ए आर में हो, राइट। अगर ए बी और बी ए आर में है तो ए बी हमारे पास क्या होगा, टी में होगा। अगर ऐसा है तो आपको ये प्रूव करना है कि टी हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, एक इक्विवेलेंस रिलेशन होगा। तो सबसे पहले बात करेंगे यार, हम सबसे पहले बात करेंगे कि रिफ्लेक्सिव है कि नहीं। तो रिफ्लेक्सिव के लिए हमारे पास ये होता है सेम एलिमेंट, मतलब ए कोमा ए हमारे पास क्या होना चाहिए, टी में होना चाहिए। अगर ए कोमा ए टी में है बाय डेफिनेशन, तो यार ये हम जानते हैं कि ये टी में कब होगा, जब ये हमारे पास इसका ए बी एंड बी हमारे पास क्या होना चाहिए, आर में होना चाहिए। इसका मतलब ये हुआ कि A comma A and A, क्योंकि मैं अगर ए कोमा ए टी में होगा तो यार ये क्या होना चाहिए, आर में होना चाहिए। और चूंकि आर हमारे पास यहाँ पे क्या दे रखा, रिफ्लेक्सिव दे रखा, रिफ्लेक्सिव की परिभाषा क्या होती है कि ए कोमा ए क्या होना चाहिए, आर में होना चाहिए, राइट। तो यार ए कोमा ए चूंकि आर रिफ्लेक्सिव है तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, आर में चला जाएगा, A comma N A comma R में, because are is reflexive. अगर ऐसा है तो यार ये टी में चला जाएगा, मतलब टी भी हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। सुन सेकंड बात करेंगे यहाँ पे सिमेट्रिक के बारे में। सिमेट्रिक की परिभाषा क्या होती है कि अगर ए बी टी में है तो हमारे पास यहाँ पे क्या होना चाहिए, बी ए भी टी में होना चाहिए, राइट। अब जानते हैं भाई परिभाषा कि अगर ए बी हमारे पास टी में है, ध्यान दीजिएगा, अगर ए बी हमारे पास टी में है तो इसका मतलब यहां पे क्या होगा कि A B and B A ये दोनों क्या होने चाहिए हमारे पास, आर में होने चाहिए, राइट। और अगर ए बी और बी ए आर में है तो इसको मैं आगे पीछे लिख देता हूं, इसको मैं ऐसा लिख सकता हूं B A and A B R में होगा। अगर ऐसा है तो सुन यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी ए हमारे पास क्या चला जाएगा, टी में चला जाएगा। तो यार ए बी टी में, बी ए टी में, इसका मतलब ये रिलेशन हमारे पास क्या हो जाएगा, एक सिमेट्रिक रिलेशन हो जाएगा। अब बात करेंगे सुन यार ये हमारे पास ट्रांजिटिव है कि नहीं है। तो सुन हमें यहाँ पे ये प्रूव करना है कि टी हमारे पास यहाँ पे क्या है, सुन ट्रांजिटिव है। अगर टी ट्रांजिटिव है इसका मतलब हमें ये प्रूव करना है कि अगर ए बी हमारे पास टी में है एंड बी सी अगर हमारे पास टी में है, इट इंप्लाइज हमारे पास ए सी भी होना चाहिए टी में, राइट, ये होना चाहिए। पर सुन हम डेफिनेशन जानते हैं कि अगर ए बी हमारे पास टी में है, इसका मतलब ये हुआ कि ए बी कोमा बी ए हमारे पास क्या होना चाहिए, आर में होना चाहिए। याद है ना ये परिभाषा होती है, ये अगर आर में है तो ये हमारे पास टी में जाएगा, राइट। सो सुन यहाँ पे देखेंगे कि अगर बी सी हमारे पास टी में है, इसका मतलब क्या होगा सुन, B C and C B ये हमारे पास क्या होना चाहिए सुन, आर में होना चाहिए, है ना। अब इन दोनों को पकड़ते हैं सुन, अब, अब क्या करते हैं, वन बाय वन पकड़ते हैं, राइट। अब मैं इसको लेता हूं सुन, एक ए बी को लेता हूं और एक इसको लेता हूं, राइट। अब इसका मतलब ये हुआ कि चूंकि हमारे पास ये दोनों, ये भी ये भी आर में, ये भी ये भी आर में, इसका मतलब चारों आर में, राइट। तो A B and B C, मैं इसको इन दोनों को लेता हूं। अगर ये हमारे पास आर में है, ये भी आर में, ये भी आर में, और आर हमारे पास ट्रांजिटिव दे रखा है, इसका मतलब यहां पे ये होगा कि जो ए सी होगा वो भी हमारे पास क्या होगा सुन, आर में चला जाएगा by the transitive property, right. अब हम इसको पकड़ते हैं सुन, यहाँ पे इसको लेते हैं और इसको लेते हैं, तो मैं इसको ऐसे लिखता हूं, सी बी पहले लिखता हूं एंड बी ए, राइट। ये हमारे पास आर में, तो यार चूंकि आर हमारे पास ट्रांजिटिव है तो यहां से बी है, तो सुन ये जो सी है ये भी कहां चला जाएगा सुन, आर में चला जाएगा, राइट। अब हम जानते हैं कि ए सी, अब हम देखो सुन यहाँ पे हमारे पास क्या आ रहा है सुन, ए सी आर में जा रहा है एंड सी ए आर में जा रहा है। अगर ऐसा होता है तो उस वाले केस में हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा सुन, अगर ऐसा होता है तो हमारे पास जो ए सी होगा वो क्या हो जाएगा सुन, टी में चला जाएगा, राइट। और अगर ए सी टी में चला जाएगा तो ये हमारे पास यहाँ पे ट्रांजिटिव इजिली प्रूव हो जाएगा। तो यार इस तरह से इसको बहुत इजीली यहाँ पे हम प्रूव कर सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्या बोल रहा है, R is a relation on the set of integer such that AB belongs to R and 3a plus 4b is equal to 7n। मतलब इसको जब इस तरह से ऐड करते तो 7 का मल्टीपल आता है, है ना, where n is integer, then prove that R is a equivalence relation। तो यार हमें ये प्रूव करना है कि R equivalence है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले रिफ्लेक्सिव लेंगे, राइट। मतलब यहाँ पे हमारे पास A और B, मतलब हम ये दिखाएंगे कि A कोमा A हमारे पास क्या जा रहा है, आर में जा रहा है। अगर मैं A कोमा A कर देता हूं तो वैसे इसका जोड़ जो आएगा वो 7a हो जाएगा, अल्टीमेटली वो 7 का मल्टीपल आ रहा है, राइट। और 7 का मल्टीपल आ रहा है, इसका मतलब ये रिफ्लेक्सिव इजीली हो जाएगा। अब बात करेंगे सुन सिमेट्रिक। सिमेट्रिक का मतलब ये होता है कि अगर ए बी आर में जा रहा है तो यार बी ए भी आर में जाना चाहिए। अगर हमारे पास ए बी आर में जा रहा है तो यार बी ए भी हमारे पास क्या आना चाहिए, आर में जाना चाहिए। ऐसा होता है तो यार ये रिलेशन हमारे पास क्या हो जाएगा सुन, सिमेट्रिक हो जाएगा। तो हम यहाँ पे क्या लेके चलते हैं सुन, A B belongs to R. जब A B belongs to R आ जाएगा तो three A plus four B is equal to seven N हो जाएगा। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे सुन, अब हम प्रूव करेंगे कि हमारे पास बी ए भी आर में जा रहा है, राइट। तो उस वाले केस में बी ए लिखेंगे तो यहाँ पे three B plus four A ले लेंगे, राइट। अब इसको three B plus four A को हम ऐसा लिख सकते हैं सुन यहाँ पे, है ना। मैंने क्या करा, जो थ्री बी इसको लिखा seven B minus four B, क्योंकि डिफरेंस तो हमारे पास ये आ रहा है। इसमें जो फोर है इसको लिख दिया मैंने सेवन ए माइनस थ्री है। तो यार ये हमारे पास जो आ रहा है इसमें क्या करेंगे, इन दोनों को हम यहाँ पे लिख देंगे। एंड इसमें ये जो हमारे पास है माइनस कॉमन निकला। अब ये जो आ रहा है ये हमारे पास गिवन है कि सेवन का मल्टीपल है, राइट। तो सुनिए सेवन का मल्टीपल और ये भी सेवन, तो सेवन यहाँ से क्या आ जाएगा, कॉमन आ जाएगा। इसका मतलब ये भी क्या आ रहा है, सेवन का मल्टीपल आ रहा है। इसका मतलब बी ए जो है वो हमारे पास क्या चला जाएगा, आर में चला जाएगा, राइट। अब हमें ये प्रूव करना है कि यार ये रिलेशन हमारे पास यहाँ पे क्या है, ट्रांजिटिव है। ट्रांजिटिव के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सुन ए बी अगर आर में है एंड बी सी अगर आर में है तो यार हमारे पास ए सी भी क्या होगा, आर में होगा, है ना। तो यार बड़ा ईजी, आराम से इसको कर सकते हैं।
सुनिए देखिए आप, ए बी अगर आर में है तो हमारे पास ये हो जाएगा, बी सी अगर आर में है तो हमारे पास ये हो जाएगा। अब इन दोनों को जोड़ दो, इस और इसको जोड़ेंगे तो यार हमारे पास यहाँ पे क्या थ्री ए एंड हमारे पास यहाँ पे थ्री ए आ जाएगा, देन फोर बी ये क्या आ जाएगा सेवन सेवन बी आ जाएगा, बाद में करेंगे तो फोर सी, और इन दोनों को ऐड करेंगे तो seven N plus seven N आ जाएगा, राइट। अब हम क्या करते हैं सुन, यहाँ पे हमें निकालना है three A and four C, क्योंकि हमें ये दिखा रहा है कि ए सी आर में जा रहा है, राइट। तो ये जो हमारे पास वैल्यू है इसको उधर ले जाते हैं, राइट। जब इसको उधर ले जाएंगे तो ये जो सेवन बी है उधर जाके माइनस का सेवन बी हो जाएगा और सेवन कॉमन आएगा। आप देख रहे हो सुन, ये भी हमारे पास सेवन का मल्टीपल है, और अगर सेवन का मल्टीपल इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, ए सी आर में चला जाएगा। तो यार ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ट्रांजिटिव हो जाएगा, मतलब तीनों प्रॉपर्टी हमारे पास यहाँ पे सेटिस्फाई हो रही, मतलब ये रिफ्लेक्सिव भी हो रहा है, सिमेट्रिक भी हो रहा है और ट्रांजिटिव भी हो रहा है। इसका मतलब ये हमारे पास क्या हो जाएगा, एक इक्विवेलेंस रिलेशन हो जाएगा। तो सुन तो सुन इसको इजीली इस तरह से प्रूव कर सकते हैं। सो सुन, और भी आप discrete mathematics की वीडियोस देखना चाह रहे हैं तो यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। सुन, अगर आप मेरा जो नया वाला चैनल जिसमें मैं अभी I I T JAM, C S R NET और गेट एग्जाम और बहुत सारे अच्छी शॉर्ट ट्रिक्स डाल रहा हूँ, तो आप यहाँ जाके मेरी पूरी प्लेलिस्ट देख सकते हैं और यहाँ जाके मेरे नए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।